हलो दोस्तो मैं हूँ धरमबीर सिंग दियोल और आप सब का इस यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे क्रोशिय के वर्क पर्मट को हासिल कर सकते हैं यह दोस्तो आप मिल्कुल फ्री में कर सकते हैं आपको कोई भी चार्ज या कोई भी पैसा देने की जुरूरत नहीं है अगर दोस्तो आपका भी यही ड्रीम है तो यह वीडियो आपके लिए हैं क्योंकि इस वीडियो में मैं हर एक पहलो की उपर बात करने वाला हूँ कैसे आप जोब के लिए अपलाई करोगे कैसे आप जोब को ढूंडोगे इनके साब को जोब लेटर मिल जाता है तब आप वीजा के लिए कैसे अपलाई करोगे बेसिक इसकी लेजिबिल्टी क्या होगी डोकुमेंटेशन क्या होगी अगर आपके पास 8-10 मिनिट है तब ये वीडियो आपके कम से कम 8-12 लाग रुपे बचा सकती है क्योंकि इनके साब मार्केट में जाओगे किसी अजंट के पास जाओगे तो वो क्रोशया के आपसे 8-12 लाग रुपे चार्ज करेगा यही सब कुछ करना है जो मा आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ अगर आपको अपने टाइम की वैल्यू लगती है तो प्लीज इस वीडियो को लाज तक जरूर देखे अगर आप मेरे चैनल पे नहीं आये हैं पहली बाहर आये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक कर दे दोस्तो अगर आपका कोई relative है कोई friend है जो कुरोशिया में जाना चाता है तब आप इस वीडियो का link उसे send कर सकते हैं अब दोस्तो बात करते हैं कुरोशिया की दोस्तो अगर कुरोशिया की बात की जाए तो कुरोशिया already एक tourist destination है यहाँ पर जो काफी line में experience है यहाँ पर as a आप chef काम कर सकते हैं आप as a chef helper काम कर सकते हैं आप as a waiter यहाँ पर काम कर सकते हैं in case आपको management का experience है आप as a hotel manager भी यहाँ पर काम कर सकते हैं in case आपकी education कम है क्योंकि यहाँ पर in case आप fifth भी पास है तब भी आप जोब के लिए apply कर सकते हैं बट वो जोब कैसी होगी construction की आपको मिल सकती है आपको labor की job मिल सकती है in case आपको यहाँ पर mystery का experience है तो तब आप construction में काम कर सकते हो और in case आपको यहाँ पर delivery का experience है आपने जो मैटो में, Amazon में या किसी भी जो delivery partner के साथ काम किया है तब आप as a delivery boy भी महाँ पर काम कर सकते हो और in case आपके education अच्छी है तब आप यहाँ पर IT में काफी अच्छी jobs है आप software developer, website developer यहाँ पर काम कर सकते हैं बट उसकी requirement होती है कि आपके पास कम से कम master degree हो और जो आपके पास कम से कम 2 साल का full time work experience हो in case आपके पास part time experience है तब यह किसी काम का नहीं है तो दोस्तों यहाँ पर जो job है वो आपकी education और आपके experience के मताबिक available है एक चीज समझने वाली है कि जैसे हमारे देश में देखो हर एक जगा job मिल जाती है बट यह depend करता है कि वहाँ पर क्या requirement है तो वो same ही हिसाब यहाँ पर भी है आप google पर search करो आप website को access करो जितनी भी job आपको मिलती है उनके लिए apply करो किसी ना किसी job में जो आपका resume है वो select हो ही जाएगा और आपको job offer है job letter है वो आपको मिल जाएगी तो अब बात करते हैं कि job को कैसे हम apply करें कैसे हम ढूड़ें तो मैंने जैसे पहले का कि आप google करो दोस्तों हम youtube को internet को इतना ज़्यादा खर्च करते हैं बिट कभी हमने यह सोचा है कि क्या हमें उससे output मिल रहा है आप google को use करो google पे आप लिखो crochet jobs तब आपके पास एक काफी अच्छी जो websites हैं वो आपके visibility में आ जाएंगी आप one by one करके website को explore करो वहाँ पर जो भी आपके field of experience है आपका वहाँ पर आप search करो तो तब आप देखोगे कि आपके जो experience के मताबिक आपके जो field के मताबिक आपको काफी jobs जो हैं वो सामने आ जाएंगी आप one by one करके job के लिए apply करो और जब जो आपका resume है वो select हो जाएगा तब आपको company contact करेगी आपका basic interview होगा जब आप interview clear कर जाओगे तब आपको जो job offer है वो दे दी जाएगी जिसके बिहाव पे आप अपना visa लगा सकते हैं काफी easy method है बट time consuming है कई बार क्या होता है कि एक बंदा एक दो दिन मेहनत करता है वो बाद में भूल जाता है उसे continue नहीं करता बट यहाँ पर आपने ये गलती नहीं करनी आप एक job के लिए apply करते हैं आप कोशिश करें आप दूसरी उसके साथ लगती जो job है जितनी भी आपके सामने jobs हैं सब के लिए apply करो job apply करने के लिए basic requirement क्या है सबसे पहले तो आपका जो resume है वो European Union format में होना चाहिए कैसे होगा काफी videos YouTube पे available है इनकेस आप चाहते हैं कि मैं इस topic की उपर video बनाओ तो आप मुझे comment box में type कर सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि आने वाले दिनों में आपके पास एक video जो है इस format में मैं बना दूँ उसके बाद में आपने आपके जो educational documents हैं वो आपके PDF में होने चाहिए आपका जो passport है उसकी पूरी पूरी जो scan को भी है वो PDF format में होनी चाहिए इनकेस आपका कहीं पर experience है वो आपको जो document है PDF format में चाहिए यह document है जब हम job के लिए apply करते हैं जब आपका जब interview आएगा तो हो सकता है कि company आपसे कुछ document की demand और करे यह company की उपर है कि वो आपसे क्या चीज मागे इनकेस जब हमें job offer मिल जाता है तब हम visa के लिए कैसे apply करें तो दोस्तो कुरोशिया के work permit के लिए हमें सबसे जो main document होता है वो job offer ही होता है जब आपके पास job letter या job offer मिल जाती है तब आपने जो अपनी online जो application है उसे fill करना है form को fill करना है उसके बाद में आपने signature करने है अपनी photo लगानी है और अपनी एक appointment जो है वो book करनी है आप VFS के थूरू भी इस visa को process कर सकते हैं जो visa के required documents होंगे उसमें सबसे पहले आपके academic documents होंगे उसके बाद में आपके पास कितना experience है वो आपनी यहाँ पे साथ में लगाना है आपका resume होना चाहिए आपके इनकेस आपने ITR fill की है तो कम से कम दो साल के आपकी जो ITRs है वो होनी चाहिए आपके saving account में कम से कम दो लाक रुपे होने चाहिए आपकी जो PCC है वो recent होनी चाहिए जो काफी लोग होते हैं इनकेस आपकी जो PCC है वो expire होने वाली है माली जी कि उसमें एक महीना भी पड़ा है तब भी आपको जो new PCC के साथ जो अपनी file लगानी चाहिए क्योंकि embassy के मताबिक आपको 40 दिन का processing time लग सकता है इनकेस उस time में आपकी PCC expire हो गई तब वो हो सकता है कि जो आपकी file है वो refuse कर दे तो यहाँ पर basic document होते हैं इतने ज़्यादा documentation यहाँ पर नहीं होती जितने already क्योंकि हमने इसके उपर एक video बनाई होई है अगर आप चाहें तो आप मेरे YouTube चैनल को explore कर सकते हैं और description में इसका link पा सकते हैं तो बिल्कुल basic requirements होती हैं हर कोई इसे पूरा कर सकता है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज यह भी बताऊंगा कि आप agent के चकर में ना फसें दोस्तों जो अपनी profile को आप जान सकते हैं कि मुझे पता है कि मेरे कौन से document में गलती है मुझे यह पता है कि मैं कौन से documents को सुधार सकता हूँ तब आप मैं अपने documents को क्यों किसी agent को दो क्योंकि देखो as a agent जब काम करते हैं तब जो documents होते हैं वो कई बार agent अपने आप लगाता है अपने आप create करता है एक fake document करेट करता है और in case वो fake document की बाद में जो है उनको चेक किया जाता है तब in case वो उन्हें लगता है कि ये file fake है तब आपकी जो file है वो refuse हो जाती है तो आप ऐसा ना गरें in case आपको mobile चलाना आता है आपको YouTube चलानी आती है Facebook चलाना आता है तब आप अपने form को खुद फिल क पाते हैं तो दोस्तो मैंने इस channel पे काफी जादा videos बनाई होई है जहां पर मैंने हर एक form के बारे में बताया है तो दोस्तो I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी informative लगी होगी और जितने आपके doubts है क्रोशिया work permit को लेके वो इस video ने cover किये होंगे अगर अभी भी आपका comment box में type करें मैं कोशिश करूँगा कि आपको आपका answer जो है वो जल्दी से जल्दी मिल सके तो दोस्तो आज की इस video में इतना ही मिलते हैं अगली video में